वेलकम फ्रेंड्स ओवर चैनल आओ मुबाइल वर्ड दोस्तों आज हम अन्बोक्शिंग करने वाले हैं केडियम सुपर पोर्ट्स वाइलेस इयर फोन जो की डबली टू सीरीज का है C-type charging port है बहुत कुछ तो इसका unboxing करते हैं और देखते हैं इसके अंदर अपने को क्या क्या features देखने को मिलता है और quality, wholesale price, looks, design कैसा मिलता है तो भाई हम कर रहा हैं अन्बोक्स तब तक आप चैनल पर नहीं हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि इस प्रकार की वीडियो रेगिलरी हम आपके लिए लाते रहते हैं तो भाई बोक्स जो है वो काफी अच्छा यहां पर दिया हुआ है एक बैतरी पेकेजिंग आपको मिलने वाली एक छोटा सा बोक्स मिलेगा इसके अंदर आपको आई थिंक एक चार्जिंग केबल मिल जाएगी इसी टाइप चार्जिंग केबल यहां आपको दिय हुई है और देखें तो यहां पे आपको एक यूजर मेनियूल देखने को मिल जाएगा जिससे आप टाइम पास कर सकते हो और देख सकते हो कि आपको टच पेड इसका कैसे यूज करना है फाइनली फ्रेंड्स येरा हमारा वायरलेश इयर फोन इयर बाइट साब बोल सकते हो इसको लुक्स इन डिजाइन की हम बाद कर रहे हैं काफी अच्छा लुक्स यहां आपको इसका देखने को मिल रहा है देखो नीचे की साइड में यहां पे इसका चार्जिंग पोर्ट ह उपर ब्रैंडिंग है यहां पे मोडल नंबर डेट वगेरा मारी हुई है और यह आपको वरंटी के अंदर मिलने वाला है बलेक कलर में यहां आपको देखने को मिल रहा है काफी टाइट इसके अंदर यह लग रहा है उनको इयर बट की जो है लुकिंग आप देख सकते हो बहतरी प्रीमियम लुक यहां आपको देखने को मिल रहा है और केस का जो लुक है वो भी प्रीमियम यहां आपको मिलने वाला है तो लुक से डिजाइन काफी अच्छी यहां दी हुई है और इसका बिल्ड क्वालिटी चेक करें तो काफी अच्छा इसका बिल्ड कि sound quality जो है वो अपने को कैसा मिलता है sound quality अगर अच्छा है तो wholesale price जो है वो यहाँ एक बहतरी wholesale price यहाँ आपको देखने को मिलने वाली है तो वीडियो को जड़ा भी skip मत करना भाई wholesale price आप देखना और decide करना कि आपको इसे buy करना है यहाँ नहीं करना है क्योंकि एक बहतरी wholesale price के साथ में बहतरी quality का जो है वो ear bird यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा भाई तो इसको connect करवाते हैं और देखते हैं ear के अंदर इसकी fitting कैसी रहेगी इसे पहले यहाँ आपको इस प्रकार के जो है blue color के sticker इसके नीचे से लगे हुए होंगे जिससे कि यह connect नहीं रहता और battery I think इसे नहीं low होता है इसके लिए लगा के रखे हैं तो आपको इसे निकाल के इसको डालना है अंदर आपके case के अंदर और यहाँ आप देख सकते हो कि यहाँ LED light अपने को देखने को मिलेगी charging के लेगी कितना charge है यहाँ आपने इसको बार निकाला है तो भाई यहाँ पे हमारा Bluetooth device जो हो connect हो चुका है और अब बात करते हैं इसके ear के अंदर fitting की तो भाई ear के अंदर जो fitting है वोगर आपके कान की size अगर छोटी है भाई तो आपके लिए difficult हो सकता है बाई कान की size normal है उसके अंदर यह आ जाने वाले हैं और यहाँ से जो यह मुड़ा हुआ है वो काफी अच्छा safe है इसे ear के अंदर यह ठीके रहने में आपको help रहेगी तो यहाँ पे इसकी ear के अंदर fitting ठीक ठाक देखने को आपको मिलेगी और अब बात करते हैं इसके sound quality की तो बाई sound quality जो है वो काफी अच्छी यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी बेस तो टर्बल की जो quality है वो यहाँ ठीक ठाक देखने को मिलने वाली है तर्बल की quality काफी अच्छी है बेस की quality के अंदर थोड़ा improvement की यहाँ पे जरूरत थी इतना loudly जो है वो यहाँ sound नहीं देखने को मिलेगा तर इस प्रकार की design के अंदर आपको इतना loudly volume आपको देखने को नहीं मिलता है ज़्यादातर earbuds के अंदर और बात करते हैं अब इसके wholesale price की तो इसका जो wholesale price है वो अपने को मिल रहा है 700 rupees के अंदर तो आपको यह product कैसा लगा वो हमें comment करके बताएं और चैनल को subscribe कर लो मिलते हैं किसी next video में तब तक के लिए take care